नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। 2023 विधानसभा चुनाव का साल है। 2023 में नौ राज्यों में चुनाव होने वाला है और इसका अंदाजा मोदी सरकार की कुछ घोषणाएँ अपने आप में कर रही हैं। और इसमें सबसे अहम घोषणा जो उन्होंने की है, उस पर हमारा आपका ध्यान जाना बहुत जरूरी है। वह है देश की 60 फीसदी आबादी को फ्री राशन। सवाल सबसे बड़ा यह है कि यह सरकार, मोदी सरकार जो लगातार 2022 में विधानसभा चुनाव के मद्देनजर चुनाव आयोग से यह अपील कर रही थी कि वह विपक्षी दलों को चुनावी रेवड़ियाँ यानी फ्री बीज देने से रोके, वही यह ऐलान करती है कि जनवरी से 81 करोड़ लोगों को फ्री राशन दिया जाएगा। सबसे बड़ा सवाल हमारा ये कि विश्व गुरु का दावा करने वाले हमारे प्रधानमंत्री क्या भारत के विकास को मान रहे हैं कि अधूरा कर पाए हैं? क्योंकि 60 फीसदी आबादी को अगर वह 5 किलो अनाज फ्री राशन तक पहुँचा पाए हैं, इसका मतलब विकास जीरो बटा सन्नाटा हुआ है। दोस्तों, ये जो आंकड़े हैं ये सब आंकड़े सरकारी आंकड़े हैं और इन आंकड़ों पर निगाह इसलिए बनाए रखनी जरूरी है क्योंकि हम सबने देखा है कि यह जो फ्री राशन है निश्चित तौर पर देश के गरीबों को, देश में भुखमरी के कगार पर बैठी आबादी को राशन मिलना चाहिए। लेकिन सवाल यहां बहुत दूसरा है कि एक तरफ देखिए देश के खाद्य मंत्री क्या कहते हैं, उनका हर शब्द सिर आंखों पर। वे कहते हैं कि सरकार ने देश के गरीबों को मुफ्त राशन देने का ऐतिहासिक फैसला किया है।
माननीय प्रधानमंत्री जी ने एक ऐतिहासिक फैसला ये लिया है कि नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के अंतर्गत जो गरीबों को अन्न सुरक्षा दी जाती है, खाद्य सुरक्षा दी जाती है, ये अब मुफ्त में, पूरी तरीके से मुफ्त में लोगों को उपलब्ध कराई जाएगी। देश भर में लगभग इक्यासी दशमलव पैंतीस करोड़ लोग।
बहुत सही कहा आपने, लेकिन आप कम से कम संसद के भीतर, संसद के बाहर यह तो मानिए कि आपने इस देश की इतनी बड़ी आबादी को गरीबी रेखा से नीचे पहुंचा दिया है। अगर सरकारी आंकड़े माने 81 करोड़ लोग इस स्कीम से फायदा उठाएँगे। तो क्या यह माना जाए कि देश की 81 करोड़ आबादी गरीबी रेखा से नीचे है या वह अपने लिए अनाज जुटाने की स्थिति में नहीं है? हम कम से कम यह कहेंगे कि चुनाव के बहाने ही सही, केंद्र ने कम से कम यह माना तो कि पिछले 9 सालों में, जी हां, पिछले 9 सालों में यानी 2014 से लेकर 2022 तक वह देश की आबादी को, बहुसंख्य आबादी को अच्छे दिन नहीं दिला पाई। लेकिन वहीं देखिए कि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह बार-बार एक ही धुन अपनाते रहते हैं, दोहराते रहते हैं। उन्होंने दावा किया कि अगले 25, ध्यान दीजिए, अभी नहीं, 5 साल नहीं, 10 साल नहीं, 15 साल नहीं, अगले 25 सालों का वादा कर रहे हैं कि अश-, अगले 25 सालों में भारत विश्व की सबसे बड़ी आर्थिक शक्ति बनेगा। बिल्कुल सही बात है राजनाथ जी, इसके आसार तो देश के हर नागरिक को दिखाई दे रहे हैं कि हम कितनी तेजी से महाशक्ति की तरफ बढ़ रहे हैं। देश की आबादी है एक अरब चालीस करोड़ और इसमें से इक्यासी फीसदी को फ्री राशन देने की नौबत आई है, यानी 58% जो आपकी आबादी का है वह फ्री राशन पर निर्भर होने जा रहा है या निर्भर है। यह सरकारी आंकड़ा है और हम और आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि सरकारी आंकड़े में जो स्थिति है जमीन पर उससे स्थिति और खराब होती है। और इस बात की ओर इशारा एक के बाद एक जितने भी मापदंड हैं, जितने भी सूचकांक हैं, वह लगातार हमें दे रहे हैं। मिसाल के तौर पर ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की बात करिए, मानव विकास सूचकांक, उसमें हम लगातार गिरे जा रहे हैं। इस समय 132 पर हम हैं, 130 से 132 पर पहुंचे और लगातार जो भुखमरी का कगार है, भारत में भूखे पेट सोने वालों की आबादी दुनिया में सबसे अधिक है। एक तरफ मोदी सरकार अंतर्राष्ट्रीय मंचों पे इन तमाम आंकड़ों जो सूचकांक जारी होते हैं संयुक्त राष्ट्र के, उन्हें नकारती है। लेकिन देखिए जैसे ही चुनावी घंटी बजती है, सरकार चुनावी मोड में आ जाती है और एक के बाद एक इस तरह की घोषणाएं करती हैं। यहां इस योजना की चर्चा मैं आपसे इतने विस्तार में इसलिए कर रही हूं क्योंकि हमने देखा था खुद जाकर न्यूज़ क्लिक की टीम के साथ उत्तर प्रदेश में जब विधानसभा चुनाव हो रहे थे कि यह योजना जो फ्री राशन की योजना है, इसने कितने बड़े पैमाने पर भाजपा के विरोध में जो स्वर थे, जो माहौल बना था, जो नाराजगी थी, उसे पैचअप करने का काम किया था, उसे सरकार की तरफ मोड़ा था। और शायद ये जो नौ राज्यों में चुनाव हैं, उसमें जो हिंदी पट्टी के क्षेत्र हैं, उत्तर भारत के जो क्षेत्र हैं, वहां पर इसका खासा असर होगा। आइए एक नजर दौड़ाते हैं कि ये नौ राज्य कौन से हैं जहां पर 2023 में चुनाव होने हैं। इनमें हिंदी पट्टी के तीन बड़े राज्य हैं, मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़। मध्य प्रदेश में हम सब जानते हैं कि किस तरह से कांग्रेस की सरकार बनी थी, जोड़ तोड़ कोरोना के समय हुआ, बीजेपी की सरकार आई, बीजेपी की सरकार अभी है, और राजस्थान और छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सरकार है। और यहां पर अगर इस पूरे इलाके को आप देखिए और फिर उसके बाद वहां से आने वाली खबरों का मूल्यांकन करिए तो समझ आता है कि चुनावी समर की किस तरह की तैयारी हो रही है। दो दक्षिण भारत के राज्य हैं, कर्नाटक और तेलंगाना, और चार उत्तर पूर्व के राज्य हैं, मेघालय, त्रिपुरा, नागालैंड और मिजोरम। अब आप देखिए कि जिस तरह से इन राज्यों के इर्द गिर्द राजनीति चल रही है, खबरें आ रही हैं, वह बहुत साफ कर रही है कि एजेंडा सेट हो रहा है। उत्तर पूर्व में हमें दिखाई दे रहा है कि अचानक ही अरुणाचल प्रदेश और वो जो पूरा इलाका है, वहां पर चीन, चीनी सेना के साथ, भारतीय सेना के साथ जिस तरह के तनाव की खबरें आती हैं, जिस तरह से ध्रुवीकरण होता है, वह मामले को बहुत साफ करता है। दक्षिण के राज्यों में कर्नाटक बहुत अहम है। कर्नाटक में भाजपा की सरकार है और यहाँ हम सब जानते हैं कि कर्नाटक में जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार चल रही है, वहां जिस तरह की कमीशन खोरी है, 40% कट की बात है, वह सब कुछ सार्वजनिक है, लोग पोस्टर लगाते रहे हैं। इसमें बहुत अहम है कर्नाटक, क्योंकि कर्नाटक भाजपा मानती है कि दक्षिण के लिए उसका द्वार है, वहीं से वह दक्षिण भारत में प्रवेश कर सकती है और इसके लिए उसने बहुत ठोस काम किया है। हिंदुत्व की नई प्रयोगशाला है कर्नाटक। हम सब ने देखा कि हिजाब को लेकर जिस तरह का विवाद, जिस तरह का हंगामा, जिस तरह से मुसलमानों को निशाना बनाया गया, जिस तरह से मुस्लिम लड़कियों को पढ़ाई से महरूम किया गया, यह सब कुछ कर्नाटक में हुआ हिंदू वोटों के ध्रुवीकरण के लिए। और इसके बाद यह भी सामने आया कि सब कुछ करने के बावजूद वहां बड़े पैमाने पर खुद भाजपा में खलबली है। और आप देखिए यह वीडियो, यह वीडियो बता रहा है कि कर्नाटक में 2023 में जो चुनाव होना है उसके लिए कितना खौफनाक, कितना गंदा खेल खेलने की तैयारी भारतीय जनता पार्टी कर रही है।
इसलिए लव जिहाद करने वालों को लव जिहाद जैसा उत्तर दो।
अपनी लड़कियों को सुरक्षित रखो, अपनी लड़कियों को संस्कारित करो, अपने घर में हथियार रखो। कुछ नहीं तो सब्जी काटने वाला चाकू जरा तेज रखो। स्पष्ट बोल रही हूं, स्पष्ट बोल रही हूं कि हमारे घरों में भी सब्जी काटने के लिए हथियार तेज होना चाहिए।
यह महिला वही महिला है जिन्हें मालेगांव बम धमाकों में पकड़ा गया था, सजा सुनाई गई थी। इस समय देश की सांसद हैं प्रज्ञा ठाकुर, भोपाल से सांसद बनकर आई हैं। आप देखिए कि कर्नाटक में जाकर यह क्या बात करती हैं, सीधे सीधे हिंसा के लिए उकसाने की बातें करती हैं, सीधे सीधे कहती हैं कि मुसलमानों को निशाने पर लेना होगा, सीधे सीधे कहती हैं कि हमें चाकू तैयार करना होगा। और तो और यह महिला सीधे सीधे हम तमाम औरतों पर, हम तमाम लड़कियों पर, खास तौर से हिंदू लड़कियों पर निशाना साधे हुए हैं, क्योंकि वह खुलकर कह रही हैं कि हिंदू लड़कियों को संस्कारी बनाने की जरूरत है। मैडम प्रज्ञा ठाकुर जी, क्या आप मान के चल रही हैं कि हिंदू लड़कियां संस्कारी नहीं हैं? और ये संस्कार शब्द हैं क्या? आपके हिसाब से कौन संस्कारी है और कौन नहीं संस्कारी है? अगर इसकी क्लास लेनी पड़ जाएगी तो पता नहीं कितने लोगों को, कितनी हिंदू औरतों को जेल की सजा खानी पड़ेगी। लेकिन सवाल बहुत साफ है कि प्रज्ञा ठाकुर को जो राजनीति कर्नाटक में इस तरह से नफरत उगलने के लिए खुली छूट दे रही है, वह चाहती है कि कर्नाटक का पूरा का पूरा चुनाव हिंदू मुसलमान की नफरत पर लड़ा जाए और इसके लिए बाकायदा तैयारी शुरू हो गई है। लेकिन सब कुछ उन्हीं के हिसाब से होगा, सारे मतदाता उसी हिसाब से वोट देंगे, यह कहना शायद अभी बहुत जल्दबाजी होगी, क्योंकि इसी बीच कर्नाटक से ही खबर आई कि भाजपा के साथ और भाजपा की एक पूर्व जो नेता रही हैं, उनकी बहुत करीब माने जाने वाले खनन माफिया बेल्लारी से आते हैं जो जनार्दन रेड्डी, उन्होंने भाजपा से संबंध विच्छेद कर लिया है। उन्होंने घोषणा की है कि वह अपनी नई पार्टी बनाएंगे। और यहां हमें भूलना नहीं चाहिए कि जनार्दन रेड्डी, बेल्लारी वाला यह पूरा इलाका किस तरह से भाजपा को कर्नाटक में बढ़त दिलाने के लिए बहुत अहम भूमिका निभाता रहा है। और जो जनार्दन रेड्डी कह रहे हैं कि उन्हें एक ट्रैप में फांसा गया था, ये सारी चीजें संकेत दे रही हैं कि कर्नाटक में भाजपा के लिए राह आसान नहीं है। शायद यही वजह है, इसी के साथ-साथ कर्नाटक में कांग्रेस के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं मल्लिकार्जुन खड़गे, उनके बेटे प्रियंक खड़गे के खिलाफ भी सरकार कमर कसती दिखाई दे रही है। मामला सिर्फ नफरत फैलाने का ही नहीं है, नफरत फैलाने के अलग-अलग तौर तरीके इन तमाम राज्यों में इस्तेमाल हो रहे हैं, जिसकी ताज़ा मिसाल मध्य प्रदेश से मिलती है। मध्य प्रदेश में एक अपराध की घटना होती है, जो दोषी, जिसके बारे में जो आरोपी है, उसके घर के ऊपर बुलडोजर चलाया जाता है। यह बुलडोजर बहुत ही आम परिघटना होती जा रही है, उत्तर प्रदेश हो या फिर मध्य प्रदेश। और आप देखिए, कानून की कोई कार्रवाई नहीं होती, कोई अदालत नहीं बैठती और हमारे मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ट्वीट करके बताते हैं कि इंस्टेंट जस्टिस कर दिया गया, बुलडोजर से आरोपी का घर गिरा दिया गया। कितनी अजीब बात है कि इस देश में एक तरफ जहां अदालतें लोगों को, पत्रकारों को जमानत देती हैं, जमानत मिलने के बाद भी वे रिहा नहीं हो पा रहे क्योंकि कानूनी कार्रवाई पूरी नहीं हो पा रही। यहां मैं जिक्र कर रही हूं सिद्दीक कप्पन का। जी हां, सिद्दीक कप्पन का, जो दो साल से एक ऐसे गुनाह के लिए सज-, अ, जेल में रहे जो उन्होंने किया ही नहीं, एक शब्द नहीं लिखा उन्होंने हाथरस कांड के बारे में, तब भी इतने साल तक वह जेल में रहे, जमानत मिल गई लेकिन रिहाई नहीं हुई क्योंकि कानूनी कार्रवाई या जमानत की जो कार्रवाई है वह इतनी पेचीदा हो गई है कि उन्हें जमानत नहीं मिल पा रही। तो एक तरफ बुलडोजर है, बुलडोजर का इंस्टेंट न्याय है जो कुछ लोगों के लिए है, और वहीं दूसरी तरफ न्याय प्रणाली है जो जिन लोगों को मान रही है कि उनका गुनाह नहीं है, उन्हें जमानत मिलनी चाहिए, उनकी भी रिहाई नहीं कर पा रही है। और अंत में दो खबरें जो बहुत ज़रूरी हैं और मेरे दिल के बहुत करीब हैं। पहली खबर दुख भरी, प्रसिद्ध फिल्म निर्माता, कार्टूनिस्ट, पर्यावरणविद, एक्टिविस्ट केपी शशि हमारे बीच नहीं रहे। अनगिनत फिल्में उन्होंने बनाई, उनके दो म्यूजिकल वीडियोस जो तकरीबन देश और दुनिया में बहुत लोकप्रिय रहे। पहला विस्थापन के खिलाफ गांव छोड़ब नाही और दूसरा अमेरिका अमेरिका। और दूसरी खबर खुशी की खबर है, जहां पर प्रिया सिंह ने अंतर्राष्ट्रीय मंच पर देश का नाम रोशन किया। वह पहली महिला बनी जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय महिला बॉडी बिल्डिंग में गोल्ड मेडल जीता। राजस्थान की रहने वाली प्रिया सिंह दलित मूल की हैं और जब उन्हें यह गोल्ड मेडल मिला उसके बाद समाज के एक बड़े हिस्से का कहना है कि उन्हें उस तरह से हेल नहीं किया गया, उस तरह से उनका सम्मान नहीं किया गया जिस तरह से बाकी समाज को किया जाता है। अगर ये जरा भी सही है तो यह हमारे लिए शर्म की बात है और हम सबको अपने गिरेबान में झांक के देखने की जरूरत है। भारत की इस बेटी के पक्ष में सभी को खड़ा होना जरूरी है। शुक्रिया।